डाइबेटिस के मरीजों को जूस पीने से मना किया जाता है क्योंकि कई फल और सब्जियों में नेचुरल सुगर होती है और जूस कैलोरी में भी हाई होता है जो सीधे बलड में आपके सुगर लेवल को ब्लास्ट कर देता है परंतु कुछ ऐसे जूस हम आपको बताएंगे जिसके सैयमित मातर में सेवन करने से आपको सुगर कंट्रोल करने के साथ फाइबर विटामीन एंटी आक्सिडेंट भी प्राप्त होते हैं इनमें से नमबर वन पर आता है जामुन का जूस सुगर कंट्रोल करने के लिए जामुन का सेवन काफी फाइदे मन माना जाता है इ पालक ककड़ी का जूस पालक और ककड़ी दोनों का गलाइसेमिक इंडेक्स काफी कम होता है और यह ब्लड सुगर को बढ़ाए बिना पूसक तक्तों की कमी को पूरा करता है इसमें उपस्थित विटामिन इम्मुनिटी को बूस्ट करता है इसका आप दिन भर में एक छोटा गिलास जूस पी सकते हैं और नमबर तीन पर आता है ठेमाटर का जूस यह जूस सरीर को खून की कमी से बचाता है इसमें पाये जाने वाला पावरफूल एंटी आक्सिडेंट विटामिन सी और लाइकोपें ब्लड सुगर को कंट्रोल कर इम्मुनिटी बढ़ाते हैं इस ज झाल